अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। Quantum chemistry का हमारा ये आज का टॉपिक बोर्स एटॉमिक मॉडल बहुत आसान है, आप लोगों ने पढ़ा हुआ है पहले भी। तो इसमें हमने देखना है कि बोहर ने एटम के मुताबिक, एटम के मुतालिक अपना एक मॉडल दिया था 1913 में। हमने इससे पहले इंट्रोडक्टरी लेक्चर में थोड़ा सा इसको डिस्कस किया था। उसमें रदरफोर्ड ने जब अपना एक एटॉमिक मॉडल दिया था, उसने एक एक्सपेरिमेंट किया 1911 में। गोल्ड फाइल के ऊपर उसने जब अल्फ़ा पार्टिकल्स की बम्बार्डमेंट की तो उसने ये देखा कि उसमें से मोस्टली अल्फ़ा पार्टिकल्स जो है वो उसमें से गुजर जाते हैं और सामने फोटोग्राफिक प्लेट पे इफ़ेक्ट छोड़ते हैं, ठीक है, और कुछ जो है वो रिफ्लेक्ट हो जाते हैं, कुछ बाउंस बैक हो जाते हैं। तो इससे रदरफोर्ड ने अपना एक एटॉमिक मॉडल दिया था जिसको रदरफोर्ड्स एटॉमिक मॉडल कहते हैं। उसने कहा कि सेंटर से अल्फ़ा पार्टिकल्स का वापस आ जाना ये चीज़ शो करता है कि सेंटर में कोई भारी चीज़ मौजूद है, जिसको उसने न्यूक्लियस का नाम दिया था। तो उसने न्यूक्लियस दरियाफ्त किया। तो फिर उसने ये कहा कि न्यूक्लियस पे पॉजिटिव चार्ज है, उसमें प्रोटॉन मौजूद हैं, इलेक्ट्रॉन नेगेटिवली चार्ज हैं, वो उस पॉजिटिवली चार्ज न्यूक्लियस के अराउंड जो है रिवॉल्व करते हैं। तो उसने अपना एक प्लानिटरी मॉडल पेश किया कि उसने कहा जिस तरह सोलर सिस्टम में प्लैनेट्स जो हैं, सयारे जो हैं, वो अपने मदार के गिर्द मूव कर रहे हैं, सेम इन द वे एक एटम में दरमियान में न्यूक्लियस मौजूद है पॉजिटिवली चार्ज, उसके गिर्द ऑर्बिट्स जो है, उसके गिर्द electrons negatively charge electrons revolve कर रहे हैं। अब एक बहुत अच्छा स्टेप था, एक बहुत अच्छा कंसेप्ट था, एटॉमिक स्ट्रक्चर की study के बारे में उसकी तरफ एक बहुत अच्छा कदम था। उसने एक इस चीज़ का जो है वो दरवाज़ा खोला और एटॉमिक स्ट्रक्चर के ऊपर इसके बाद बहुत काम हुआ, एक राह मिल गई। लेकिन इसमें बहुत डिफेक्ट थे। रदरफोर्ड ने एटॉमिक मॉडल तो दे दिया, प्लानिटरी मॉडल के इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व करते हैं, लेकिन इसमें इलेक्ट्रॉन्स का जो बिहेवियर है उसको रदरफोर्ड ने एक्सप्लेन नहीं किया। क्योंकि अगर हम रदरफोर्ड की ये बात मान लें कि इलेक्ट्रॉन्स जो है वो रिवॉल्व कर रहे हैं न्यूक्लियस के गिर्द, उसने सिर्फ इतनी बात की, तो क्लासिकल थ्योरी ऑफ लाइट ये कहती है कि अगर कोई इलेक्ट्रॉन, कोई चार्ज पार्टिकल जब रिवॉल्व करता है, मूव करता है सर्कल में, तो वो कंटिन्यूसली जो है एनर्जी लूज करता है, एनर्जी उसमें से इमिट होती है।
अब इलेक्ट्रॉन भी रदरफोर्ड के जो उसने मॉडल थी, इलेक्ट्रॉन भी नेगेटिवली चार्ज हैं और उसने भी कहा कि ये न्यूक्लियस के गिर्द रिवॉल्व कर रहे हैं। तो अगर ऐसी बात थी तो उस टाइम तक जो अवेलेबल जो नॉलेज था उसके according classical theory of light के अकॉर्डिंग इन इलेक्ट्रॉन्स को ड्यूरिंग रिवॉल्विंग कंटिन्यूसली एनर्जी जो है वो रिलीज़ करनी चाहिए थी और एनर्जी इसकी रिलीज़ जब करेगा एनर्जी कम होती होती बिल आखिर इसको न्यूक्लियस में गिर जाना चाहिए था। लेकिन अगर न्यूक्लियस में गिरता है तो मतलब एटम ख़त्म, एटम की स्टेबिलिटी जो है वो भी बरकरार नहीं रहती। लेकिन हम जानते हैं कि एटम जो है वो क्या होते हैं, स्टेबल होते हैं, ऐसा नहीं होता। तो इस तरह इनका इलेक्ट्रॉन्स का बिहेवियर उसने एक्सप्लेन नहीं किया था। रदरफोर्ड के इन डिफेक्ट्स को 1913 में फिर नील बोहर ने इनको study किया और उसने फिर इसको एक्सप्लेन किया। ठीक है, तो नील बोहर ने कहा कि रदरफोर्ड की ये बात ठीक है, इलेक्ट्रॉन्स रिवॉल्व करते हैं न्यूक्लियस के गिर्द, लेकिन कैसे रिवॉल्व करते हैं, एनर्जी वो लूज़ नहीं करते, वो एनर्जी लूज़ करके कंटिन्यूसली जो है न्यूक्लियस में नहीं गिरते। तो क्या होता है इसको देखते हैं। तो ये थोड़ी सी इसकी हिस्ट्री थी, पीछे उसके साथ मैंने रिलेट किया। अब ये बोहर का जो एटॉमिक मॉडल है हम इसको study करेंगे। बोहर ने इसी चीज़ को, इलेक्ट्रॉन के बिहेवियर को अराउंड द न्यूक्लियस एक्सप्लेन करने के लिए उसने प्लांक्स की थ्योरी, जो क्वांटम थ्योरी है, जिसके मुताबिक जो एक एनर्जी होती है E is equal to H nu, यानी लाइट है या इलेक्ट्रॉन है, फोटॉन की फॉर्म में एनर्जी जो है डिसकंटिन्यूस मैनर में पैकेट्स की फॉर्म में एनर्जी जो है वो इमिट होती है या रिलीज़ होती है या उसका ट्रांसफ़र होता है, एनर्जी कंटिन्यूस नहीं है। ठीक है, तो एक फोटॉन की एनर्जी की भी उसने बात की थी कि एक फोटॉन की एनर्जी एच न्यू के बराबर है, फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करती है। तो रदरफोर्ड ने अपना एक मॉडल किया, उसके अकॉर्डिंग रदरफोर्ड के मॉडल के हमारे पास क्या पास्टुलेट थे, वो ये पास्टुलेट हैं। पहला पास्टुलेट वो ये कहता है कि इलेक्ट्रॉन्स न्यूक्लियस के गिर्द ऑर्बिट्स में, सर्कुलर ऑर्बिट्स में रिवॉल्व करते हैं, वही बात जो रदरफोर्ड ने की थी। लेकिन इसने कहा कि वो फिक्स्ड एनर्जी लेवल्स में ही ऑर्बिट्स मूव करते हैं। ठीक है, फिक्स्ड एनर्जी लेवल में, ये नहीं होता कि वो कंटिन्यूसली एनर्जी रिलीज करके वापस आ रहे हैं न्यूक्लियस के अंदर। जब तक वो एक ऑर्बिट में है, ठीक है, एनर्जी लेवल में है, शेल के अंदर सपोज के शेल है, एल शेल है, एम शेल है, जब तक इलेक्ट्रॉन उस ऑर्बिट में उस एनर्जी लेवल में है तो तब तक वो उसी में मौजूद रहेगा, उसकी एनर्जी फिक्स्ड है। के शेल की एक फिक्स्ड एनर्जी है, एल शेल की एक फिक्स्ड अमाउंट ऑफ एनर्जी है। ठीक है, इसको हम आगे जाके डिराइव करेंगे कि कितनी एनर्जी होती है के की, एल की। तो रदरफोर्ड ने कहा कि ऑर्बिट, हर ऑर्बिट जो है इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के गिर्द ऑर्बिट्स में मूव करते हैं और हर ऑर्बिट की एक फिक्स्ड एनर्जी होती है और उस ऑर्बिट को हम एक क्वांटम नंबर भी असाइन कर देते हैं। जिस तरह के शेल को हम कहते हैं कि उसका प्रिंसिपल क्वांटम नंबर एन वन है, एल शेल के लिए ये टू है, एम शेल के लिए ये थ्री है। तो एक क्वांटम नंबर भी हर शेल को उसकी एनर्जी लेवल के अकॉर्डिंग हम असाइन कर देते हैं। ठीक है, दूसरा पास्टुलेट उसने कहा कि इलेक्ट्रॉन्स जब तक एक पर्टिकुलर ऑर्बिट में मौजूद होता है तब तक वो एनर्जी रेडिएट नहीं करता। यानी अगर इलेक्ट्रॉन के शेल में मौजूद है, उसको बाहर से हम छेड़ नहीं रहे, ना उसको एनर्जी प्रोवाइड कर रहे हैं, ना उसमें से एनर्जी निकाल रहे हैं किसी तरीके से, तो जब तक इलेक्ट्रॉन के शेल में मौजूद है ना वो खुद ब खुद एनर्जी रिलीज़ करेगा, ना वो खुद ब खुद एनर्जी जो है एब्जॉर्ब करेगा। यानी एक इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के गिर्द के शेल में रिवॉल्व कर रहा है, उसमें से एनर्जी रिलीज़ हो रही है, ठीक है, जिस तरह रदरफोर्ड ने <clears throat> के मॉडल के मुताबिक या क्लासिकल थ्योरी ये कहती है ऐसा होता है, नहीं, इलेक्ट्रॉन्स का ये बिहेवियर है कि न्यूक्लियस के गिर्द वो सर्कुलर ऑर्बिट्स में मूव करते हैं, ठीक है, एक स्पेसिफिक ऑर्बिट में, स्पेसिफिक एनर्जी लेवल में, और उस लेवल में जब तक वो मौजूद होंगे ना वो एनर्जी रिलीज़ करेंगे ना एब्जॉर्ब करेंगे। एनर्जी रिलीज या एब्जॉर्ब सिर्फ उसी सूरत में होगी जब इलेक्ट्रॉन अपना वो स्पेसिफिक एनर्जी लेवल छोड़कर किसी दूसरे एनर्जी लेवल में जाएगा, ठीक है। अगर इलेक्ट्रॉन के शेल से एल शेल में, लोअर एनर्जी लेवल से हायर एनर्जी लेवल में जाना चाहता है, सीढ़ी ऊपर चढ़ना चाहता है, तो क्या होगा, उसको एनर्जी रिलीज़ करनी पड़ेगी, अपनी एनर्जी खर्च करके, ताकत लगाकर एनर्जी खर्च करके वो ऊपर जाएगा। तो उसके लिए क्या, सॉरी, वो एनर्जी जो है वो एब्जॉर्ब करेगा, उसको एनर्जी में देनी पड़ेगी, ठीक है। उसको एनर्जी एक्स्ट्रा, पहले तो जो उसके पास एनर्जी तो ताकत इतनी ही थी कि वो के शेल में ही रिवॉल्व कर सकता था, ऊपर नहीं चढ़ सकता ऊपर वाली सीढ़ी में। अगर हमने उसको एक्स्ट्रा ताकत दे दी, फोर्स को, उसको हमने एनर्जी प्रोवाइड कर दी, हमने लाइट की बम्बार्डमेंट की उसके ऊपर, किसी भी फॉर्म में, फोटॉन की फॉर्म में हमने उसको एनर्जी दी, वो एनर्जी जब वो ले लेगा, अब उसकी ताकत बढ़ गई। अब वो कहेगा मेरे पास ज़्यादा पैसे आ गए, मेरे ताकत, मेरा स्टेटस जो है वो बढ़ गया है, ज़्यादा एनर्जी मेरे पास है, तो मैं लोअर लेवल में जो है वो क्यों रहूँ। वो ख़ुद को वहाँ से उठ के वो जो है वो शहर आ जाएगा, वो ऊपर वाले लेवल में आ जाएगा, ठीक है। तो ये होगा कि जब इलेक्ट्रॉन एक लोअर एनर्जी लेवल में मौजूद है, जब हम उसको एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, वो एनर्जी एब्जॉर्ब करके, जंप करके लोअर ऑर्बिट से हायर ऑर्बिट में आ जाएगा, ठीक है। इसी तरह अगर वो हायर एनर्जी लेवल पे मौजूद है, हायर से लोअर में कब आएगा, जब वो एनर्जी रिलीज़ करेगा, उसका दिवालिया निकलेगा, एनर्जी उसकी कम होगी, तो फिर अपनी औकात पे वापस आ जाएगा, ठीक है। तो ये होता है कि एनर्जी रिलीज या एब्जॉर्ब सिर्फ उसी सूरत में होगी जब इलेक्ट्रॉन एक एनर्जी लेवल को छोड़कर दूसरे एनर्जी लेवल में जाएगा। जब तक एक ही एनर्जी लेवल के अंदर वो रिवॉल्व कर रहा है तो उसकी एनर्जी रिलीज़ नहीं होती, एब्जॉर्ब नहीं होती, ठीक है। जब एनर्जी रिलीज़ नहीं होगी, कम नहीं होगी, तो वो कम होते होते न्यूक्लियस में नहीं गिरेगा। इस वजह से एक एटम जो है स्टेबल होता है कि उसके दरमियान में न्यूक्लियस मौजूद है, उसके बाहर इलेक्ट्रॉन अपने अपने मदार में मूव कर रहे हैं। ये दो पास्टुलेट हो गए। उसके बाद तीसरा पास्टुलेट हमारे पास इसका क्या है कि जब एक इलेक्ट्रॉन जो है <clears throat> बोहर ने कहा जब एक इलेक्ट्रॉन हमारे पास जंप करता है तो एनर्जी चेंज होती है। कितनी एनर्जी के शेल से एल शेल में जाने के लिए उसको कितनी एनर्जी चाहिए, या एल शेल से वापस के शेल में आने के लिए वो कितनी एनर्जी रिलीज़ करेगा, ये चीज़ डिपेंड करती है उन दो एनर्जी लेवल्स के दरमियान एनर्जी के डिफरेंस पे। जिन दो एनर्जी लेवल्स के दरमियान ट्रांजिशन हो रही है, अगर इलेक्ट्रॉन के से एल में जा रहा है तो के से एल में जाने के लिए उन दो एनर्जी लेवल्स के दरमियान एनर्जी का जो डिफरेंस है, अगर हम उतनी एनर्जी उसको देती हैं तो वो चला जाएगा। इसकी एग्जांपल यूँ समझ लें कि अगर <clears throat> के शेल की एनर्जी हमारे पास है five electron volt let see, L shell की एनर्जी है टेन इलेक्ट्रॉन वोल्ट। अब इलेक्ट्रॉन मौजूद है के शेल पे, उसके पास पाँच इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी मौजूद है। एल शेल तक पहुँचने के लिए, उस लेवल तक पहुँचने के लिए उसको अगर पाँच इलेक्ट्रॉन वोल्ट एक्सटर्नल एनर्जी मिल जाए तो वो एल शेल पे पहुँच जाएगा। हमने उसको दो इलेक्ट्रॉन वोल्ट एनर्जी दी, वो एल शेल पे नहीं जाएगा, वो के में ही रहेगा। हमने तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट दी, वो फिर भी नहीं, हमने फोर इलेक्ट्रॉन वोल्ट दी, वो फिर भी।